हेलो स्टूडेंट्स, आज हम टॉपिक करने जा रहे हैं ROMAN NUMERALS का। रोमन नंबर्स हमने पहले भी किए हैं, लेकिन पहले हमने किए हैं वन से लेकर हंड्रेड तक। वन टू हंड्रेड पहले हम कर चुके हैं। उस वन टू हंड्रेड में हमने आ, ये बनाना सीखा था कि किस तरह से हम लोग आगे बना, मतलब कोई भी नंबर है उसको कैसे हम रोमन्स में लिख सकते हैं। तो अब हम बात करते हैं कि उससे आगे आज हम सीखेंगे 101 से लेकर 3999 तक, मींस 101 से लेकर 3999 तक की जो संख्याएँ हैं उसको हम रोमन में कैसे लिखते हैं। तो सबसे पहले पहली चीज़ पे ध्यान दीजिए कि हमने जब वन टू हंड्रेड तक रोमन किया था उसमें हमने इंग्लिश के लेटर्स कौन-कौन से यूज़ किए। एक हमने वन के लिए यूज़ किया था आई, उसके बाद फाइव के लिए लेटर हमने यूज़ किया था वी, देन टेन के लिए लेटर यूज़ किया था हमने एक्स, देन फिफ्टी के लिए लेटर यूज़ किया था एल और हंड्रेड के लिए लेटर यूज़ किया था सी। यही किया था। और इन्हीं फाइव लेटर्स से ही हमने पूरी वन टू हंड्रेड काउंटिंग बना दी थी। अब आज हमने काउंटिंग बनानी है 101 से लेकर 3999 तक। तो उसके लिए आप सोचेंगे कि आपको कितने लेटर्स की जरूरत होगी। वन टू हंड्रेड में हमें फाइव लेटर्स की जरूरत पड़ी, आगे हमें 3999 तक काउंटिंग बनानी है तो कितने और लेटर्स लेने पड़ेंगे? सिर्फ दो। सच में सिर्फ दो लेटर्स लेकर हम पूरी 3999 तक की काउंटिंग भी सीख सकते हैं। तो वो थ्री लेटर्स, टू लेटर्स और कौन-कौन से हैं तो वो हम देखते हैं। ठीक है, सबसे पहले बारी आती है 101। 101 को हम कैसे बनाएंगे? सब, सबसे आसान से आसान मेथड इसका क्या है, इसको आप एक्सपेंडेड फॉर्म में लिख लीजिए। एक्सपेंडेड फॉर्म क्या है? 101, दैट मीन्स 100 प्लस 1। ठीक है, 100 is C, 1 is I, C plus I that is C I. अब हमने लिखना है मान लीजिए 110। 110 को कैसे लिखेंगे हम? 100 एक्सपेंडेड फॉर्म 100 प्लस 10, तो 100 is C, 10 is X, that is C plus X C X. उसके बाद हम बात करें, मान लीजिए हमने लिखना है 195, इसको किस तरह से एक्सपेंड करें हम? 100 प्लस 90 प्लस 5, 100 के लिए सी, 90 के लिए, 90 के लिए क्या था? एक्स सी, 100 में से 10 माइनस किया था, प्लस 5 के लिए क्या था? वी, तो इसका आंसर क्या बन गया? C X V C X C V. Then ये आ गया 101 से, इट मीन्स कि हम 200 तक इजीली बना सकते हैं। अब 200 में क्या आ जाएगा? 200 में आ जाएगा C C, means 100 plus 100, 100 is C then C. अब उसके बाद आप बनाना चाहें तो 2025 कोई मर्जी डिजिट लीजिए और उसको बनाइए, कोई मर्जी नंबर लीजिए, 200 प्लस 20 प्लस 5, 200 के लिए डबल सी, 20 के लिए डबल एक्स, 5 के लिए वी। सो सिंपल। तो इस तरह से आप जितना मर्जी आगे तक कोई भी नंबर ले सकते हैं। अब 300, 300 के लिए क्या होगा? 100 plus 100 plus 100, 100 plus 100 plus 100 is C plus C plus C, that is triple C, 300। अब 398 कुछ भी लेना है हमें तो कैसे बनाएंगे? इसको हम लिख देंगे एक्सपेंड करके 300 प्लस 90 प्लस 8। तो 300 के लिए हम क्या यूज करते हैं? ट्रिपल सी। 90 के लिए क्या यूज करते हैं? X C, 8 V I I I. तो it will be C C C X C V I I I. तो अब आप यहाँ पूरा 399 तक एज इट इज बना सकते हैं। इसके बाद बारी आती है 400 की। अब 400 आप मुझे ये बताइए कि हम कैसे बनाएं? 4 टाइम सी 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 तो नहीं लिख सकते हैं, तो यहाँ हमें एक नया लेटर याद करना है, क्योंकि अभी तक मैंने जितने भी यहाँ पर बनाए हैं फोर, अ, 399 तक, वो पिछले ही 5 लेटर्स हमने यूज किए हैं, I V X L and C. अब हमारा नया लेटर यूज होगा 500 से। तो 500 के लिए लेटर क्या होगा? दैट इज डी। 500 के लिए लेटर है डी, तो इसके लिए लेटर क्या बन जाएगा? डी में से 100 कम, मीन्स सी डी, 100 कम हो गया उससे। अब 600 के लिए क्या बन जाएगा? 100 ज्यादा, तो डी में सी ऐड हो गया। 700 के लिए डी सी सी, 800 के लिए डी सी सी सी, 900 के लिए फिर अब हम रिपीट नहीं कर सकते हैं उसे, तो मीन्स अब हम, हमें 1000 चाहिए। तो अब 1000 के लिए हमारा कौन सा लेटर है? 1000 के लिए लेटर है M। तो एक लेटर और आपको लर्न करना है 1000 के लिए M, और यहाँ मैंने लिखा था 500 के लिए D। तो ये क्या बन जाएगा? 100 कम सी एम। बस सिर्फ और सिर्फ ये 7 लेटर्स इंग्लिश के हैं जिससे हम 3999 तक काउंटिंग बना सकते हैं। हमें कुछ भी क्रैम करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ ये 7 नंबर्स को लर्न करना है, हमने 7 लेटर्स को लर्न करना है कि 1 को आई से, 5 को वी से, 10 को एक्स से, 50 को एल से, 100 को सी से, थाउज-, अ, 500 को डी से एंड 1000 को एम से डिनोट करना है। तो अब मैं आपको एक दो, अ, जो इसके एग्जाम्पल्स हैं वो लेके बताती हूँ।
मान लीजिए we have to write 592 let, तो 592 को कैसे लिखेंगे हम? 500 प्लस 90 प्लस 2। 500 के लिए लेटर D, 90 के लिए C X, 2 के लिए डबल I, तो that is D C I I. और कोई एग्जांपल लीजिए आप, आप लीजिए 754 let, that is equal to 700 plus 50 plus 4। 700 के लिए हम क्या लेंगे? D C C, 50 के लिए L, 4 के लिए I V. तो ये बन गया D C C L I V. अब हमारे पास है ये 1000, 1000 के बाद आ, हम इससे आगे लेकर चलते हैं 2000। 2000 में डबल M, 3000 में ट्रिपल M. तो इनमें से कोई भी हम बीच में लेते हैं 2571 लेट, तो क्या होगा, इसको ब्रेक कीजिए, एक्सपेंडेड फॉर्म में लिखिए 2000 प्लस 500 प्लस 70 प्लस 1। 2000 के लिए डबल M, 500 के लिए 500 के लिए D, 70 के लिए L X X, 1 के लिए I। तो ये बन गया M M D L X X I। तो क्लियर। अब आप यहाँ पर कोई भी नंबर 3999 तक ले सकते हैं, वही लेके देखते हैं हम लास्ट नंबर 3999, that is equal to 3000 plus 900 plus 90 plus 9। 3000 के लिए 3000 के लिए ट्रिपल M, 900 के लिए C M, 90 के लिए X C और 9 के लिए I X. तो it will be M M M C M X C I X, ये बन जाएगा। इसके बाद आगे नहीं होता है because, आ, इसके बाद आगे नहीं होता है because क्योंकि हम रिपीट नहीं कर सकते हैं उसको, ठीक है। तो That's all. तो अब आपको क्या करना है, प्रैक्टिस करना है इसकी, और इस वीडियो को आगे आप शेयर भी कीजिए ताकि और भी बच्चे इसको अच्छे से पढ़ सकें और अच्छे से इसकी प्रैक्टिस करनी है। पूरी 3999 तक आपको काउंटिंग बनानी है और बहुत मज़ा है, मज़ा आएगा, बहुत इंटरेस्टिंग मेथड है। सिर्फ और सिर्फ सेवन जो लेटर्स हैं इंग्लिश के वो हमें लर्न करने हैं कि वन के लिए आई, फाइव के लिए वी, टेन के लिए एक्स, फिफ्टी के लिए एल और हंड्रेड के लिए सी, फाइव हंड्रेड के लिए डी और वन थाउजेंड के लिए एम। और उसके अलावा सिर्फ एक प्रोसीजर याद रखना है कि जब हमने उससे छोटा नंबर लेना है तो हमें आगे माइनस कर देना है, मीन्स आगे की साइड लिखना है, और जब बड़ा नंबर लेना है तो पीछे की साइड लिखना है। और एक चीज़ और याद रखनी है कि कभी भी थ्री टाइम से ज़्यादा हमने उसको उस लेटर को रिपीट नहीं करना है। Clear? Okay, all the best.